अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही आसान रेसिपी लेकर आई हूँ। और सबसे अच्छी बात कि इस तरह से पकाने से आपको नूडल्स का जायका भी डिफरेंट लगेगा। तो बग़ैर टाइम को वेस्ट किए चलते हैं रेसिपी की तरफ। सबसे पहले आप एक पैन में दो कप पानी लेंगे और इसमें एक पैकेट नूडल्स शामिल करेंगे और इसे अच्छी तरह से पकाएंगे। जब आप देखेंगे कि नूडल्स हाफ बॉयल हो गए हैं तो फिर आप इसमें एक टेबलस्पून चिली सॉस, एक टेबलस्पून सोया सॉस और एक टेबलस्पून विनेगर ऐड करेंगे। अब आप इसमें एक पैकेट नूडल मसाला भी ऐड करेंगे और इसे पकाएंगे। ये बहुत ही जल्द तैयार हो जाने वाली रेसिपी है। इसको पकाने में आपको पाँच से छः मिनट लगेंगे और जब आपको लगे कि नूडल्स सही पक गए हैं तो फिर इसे डिश आउट कर दें। लीजिए, मज़ेदार से और डिफरेंट स्टाइल में maggi noodles तैयार हैं। इसको ख़ुद भी खाइए और सबको भी खिलाइए और कमेंट सेक्शन में मुझे लाज़मी बताइएगा कि आपको मेरी ये नूडल्स की यूनिक स्टाइल में बनी हुई रेसिपी कैसी लगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।